साथियों, ज़माना इतना ज़्यादा बदल चुका है, पढ़ लिख कर हर युवा अपना अधिकार जान चुका है, लेकिन आज भी इस देश के अंदर कुछ क्षेत्र ऐसे हैं कि बहुजन समाज को ये लोग दबाना सोचते हैं, manuwadi log. जी हाँ दोस्तों, मैं बात करूंगा आपसे एक ऐसे मामले के बारे में जो इस देश के अंदर आज भी घटने को है। बने रहेगा मेरे चैनल पर, मैं आपका दोस्त राजीव। साथियों, इतना कुछ बदल गया इस देश में आज़ादी के बाद, लेकिन आज भी जातिवाद ज्यों का त्यों इस देश के अंदर पनपा हुआ है। manuwadi लोगों की सोच आज भी वही है कि बहुजन समाज को दबाया जाए, नीचा ही रखा जाए, इनको उठने ना दिया जाए। मामला है राजस्थान के गढमोरा गांव का। वहां पर ओमकार नाम के एक व्यक्ति है, उनके बेटे की शादी है अभी 22 फरवरी 2023 में। तो वहाँ पर कुछ ब्राह्मणवादी लोग और rajpoot log जो बहुजन समाज को दबाकर रखते हैं उस एरिया में, तो उन लोगों से ओमकार जी ने बोला कि भाई साहब, मैं अपने बेटे की शादी कर रहा हूँ और उसमें घोड़चढ़ी करना चाहता हूँ अपने बेटे की। इस बात के ऊपर वो लोग बौखला गए और ओमकार जी के साथ में बदतमीजी की और उनको साफ साफ मना कर दिया कि तुम लोग घुड़चढ़ी नहीं कर सकते, ये तुम्हारे हक में नहीं है, तुम छोटी कास्ट के हो। उनको अपशब्द कहे, इस तरह की बात उनके सामने कही। तो दोस्तों, यहाँ से आप सब लोग देख सकते हैं कि manuwadi log, ये ठाकुर, राजपूत, ब्राह्मण लोग, manuwadi log आज भी बहुजन समाज को उठते हुए नहीं देख सकते। पानी तो पीने की दूर की बात रह गई, घुड़चढ़ी पर भी इन लोगों को इतना वो है कि हमारे लोगों की शादियों को ये घुड़चढ़ी पर नहीं देख सकते। तो मैं आपको बता रहा था उस मामले के बारे में, गढमोरा गांव का है, राजस्थान का मामला। तो इसके ऊपर वो ओमकार जी ने bhim Army का सहारा लिया। bhim Army को एक पत्र लिखा जिसमें उन्होंने साफ साफ लिखा कि मैं अपने बेटे की घुड़चढ़ी करना चाहता था, लेकिन इसके लिए मैंने जब राजपूताना परिवार से, समुदाय से इस बारे में बात की तो उन लोगों ने साफ साफ मना कर दिया और चेतावनी दी, अगर तुमने घुड़चढ़ी अपने बेटे की शादी में की तो इसका अंजाम बुरा होगा। तो दोस्तों, आप सब लोग देख सकते हैं कि manuwadi log किस कदर हावी हैं और प्रशासन भी manuwadi लोगों का ही है जो एक गरीब परिवार की, बहुजन समाज की मदद नहीं करना चाहता। जाने को तो पुलिस थाने में, पुलिस स्टेशन में भी जा सकते थे, लेकिन उन्होंने bhim Army से गुहार क्यों लगाई? क्योंकि बहुजन समाज के साथ में bhim Army खड़ी होती है और ये जिस समय जो प्रशासन है सब manuwadi log हैं, ये नहीं चाहते कि देश में बहुजन समाज आगे बढ़े। ठीक है दोस्तों, तो इसलिए ओमकार जी ने अपने बेटे की शादी के लिए bhim Army से गुहार लगाई है कि bhim Army मेरे बेटे की शादी में आए और मेरे बेटे की शादी में घुड़चढ़ी कराने का मौका दे। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ से आप साफ साफ देख सकते हैं कि इस देश में बहुजन समाज को आज भी कितना नीचा समझा जाता है। हमारे बहुजन समाज की परछाई से ये लोग डरते हैं, पानी पीने के नाम पर ही हम लोगों को मारते हैं।
आज भी इस देश के अंदर इतना कुछ बदल चुका है, लेकिन राजस्थान के अंदर कुछ हिस्से, कुछ ज़िले ऐसे हैं जहाँ पर बहुजन समाज को ये manuwadi log दबाना चाहते हैं, उठने नहीं देते। जबकि manuwadi logo को तो फख्र करना चाहिए कि हमारे समाज का ना सही बहुजन समाज आगे बढ़ रहा है, उठ रहा है, लेकिन उसको उठाने से तो गए, उसका उत्साहवर्धन करने से तो गए और उसको डुबाने की फिराक में रहते कि नीचे अपने जूते की नीचे दबाना चाहते हैं। लेकिन आज हर बहुजन जग चुका है, बाबा साहेब ने जो संविधान लिखा है उसकी ताकत समझ चुका है, क्योंकि हमारे संविधान में हमारे बाबा साहेब ने लिखा है कि मेरे बच्चों तुम संवैधानिक तरीके से चलना और अपने हक अधिकार को पाने के लिए जिस हद तक जाना हो जा सकते हो, ताकत के बल पर नहीं, संविधान के बल पर। ठीक है दोस्तों, तो मैं हर बहुजन समाज के उस व्यक्ति से यह आग्रह करता हूँ कि अपने हक अधिकार के लिए लड़िए और जज्बे के साथ लड़िए। एक ओमकार जी ने अपने बेटे की शादी के लिए एक प्रार्थना पत्र थाने में ना देकर bhim Army को दिया और उसमें एक शादी का कार्ड भी लगाया कि मेरे बेटे की शादी है, आप लोग सादर आमंत्रित हो, पूरी bhim Army अप, अपना सहयोग देंगे ताकि मेरे बेटे की घुड़चढ़ी हो और राजपुताना मुंह पर एक तमाचा लगे कि आज बहुजन समाज जग चुका है और bhim Army उनके खिलाफ खड़ी होती है। भाई चंद्रशेखर रावण ने भी, भाई अभिषेक जाटव ने भी खुला ऐलान मध्य प्रदेश के अंदर किया था कि अब अगर बहुजन समाज जातीय उत्पीड़न ज़्यादा देखे जाते तो इसका खिलाफ उसी हिसाब से कार्रवाई की जाएगी। ठीक है दोस्तों, और हम सबको पढ़ने की ज़रूरत है, बढ़ने की ज़रूरत है, अपने हक अधिकार जानने की ज़रूरत है। ठीक है दोस्तों, क्योंकि ये manuwadi log हमें आगे बढ़ते हुए नहीं देख सकते, हमारी परछाई से तक डरते हैं। मंदिरों के नाम पर मारा जाता है। जब इनकी सरकार होती है तो इनको दिख जाता है कि आज हमें हिंदू मुस्लिम को एक करा के वोट लेना है। हर दलित के घर में जाते हैं, हर बहुजन को गले लगाते हैं, लेकिन बहुजन समाज को उठते हुए तो नहीं देख सकते, उनकी शादियों तक में खाना खाना पसंद नहीं करते, जाना पसंद नहीं करते। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे परपंच ये लगाते हैं कि बहुजन समाज नीचे दबा रहे, कुचला रहे, ये समाज कभी ऊपर ना उठे। ठीक है दोस्तों, तो इसके खिलाफ हमें लड़ने की ज़रूरत है, इकट्ठा होने की ज़रूरत है। अगर आज इकट्ठा ना हुए तो कभी इकट्ठा नहीं हो सकते। ठीक है दोस्तों, आज ये बात ओमकार जी के साथ में हुई है, कल किसी और के साथ भी हो सकती है। इसके लिए हम सबको इकट्ठा होना है, bhim Army का साथ देना है और मजबूत करना है अपने समाज को, अपनी bhim Army को, ताकि वो हमारे साथ हर समय खड़ी रहे। ठीक है दोस्तों, तो इस वीडियो को इतना शेयर करना ताकि मनुवादी के मुंह पर तमाचा लगे। ठीक है दोस्तों, तो मिलता हूँ किसी और वीडियो में, और इस वीडियो में आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ठीक है दोस्तों, मिलता हूँ किसी और वीडियो में, तब तक के लिए जय भीम, जय संविधान, टेक केयर।